दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रात को बार बार उठकर पेशाब करने की समस्या को आप हमेशा के लिए कैसे ठीक कर सकते हैं। बार बार पेशाब आने की समस्या बहुत परेशान करती है क्योंकि इससे रात की नींद खराब होती है। आप रात को आराम करना चाहते हैं लेकिन आपको दो, तीन, चार बार उठना पड़ता है। कुछ लोगों को तो रात को दस बार भी उठना पड़ता है। अब मैं आपको बताऊंगा कि इस समस्या से छुटकारा पाना कितना आसान है। आपको बस इतना करना है कि आपको इस पूरे मैकेनिज्म को समझना है। रात को बार बार पेशाब करने की समस्या को नॉक्टूरिया कहा जाता है और यह पुरुषों और महिलाओं दोनों में होता है। यह समस्या यूरिन ब्लैडर से जुड़ी हुई नहीं है, समस्या कहीं और है और जब आप इसे समझ जाएंगे तो आप इससे छुटकारा पा लेंगे। इसके लिए आपको कोई दवा खाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपने खान पान में बदलाव करना है। यह एक खान पान से जुड़ी समस्या है। इस समस्या के साथ एक परेशानी ये है कि अगले दिन आपको थकान महसूस होती है और ब्लड शुगर की समस्या होती है। अगले दिन आपको कार्बोहाइड्रेट्स खाने की तीव्र इच्छा महसूस होती है क्योंकि नींद की कमी से आपके ब्लड शुगर लेवल्स गड़बड़ा जाते हैं और इससे आपके कोर्टिसोल का लेवल गड़बड़ा जाता है, जिससे आपका मूड खराब होता है और आप चिड़चिड़े बन जाते हैं। इससे आपकी दिमागी क्षमता भी प्रभावित हो सकती है, आपकी ध्यान देने की काबिलियत कम हो सकती है और आपकी याददाश्त भी कम हो सकती है। अगर आप इस टॉपिक पर रिसर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि बार बार पेशाब आने की समस्या यूटीआई की वजह से हो सकती है, एनलार्ज प्रोस्टेट की वजह से हो सकती है, किडनी स्टोन की वजह से हो सकती है या फिर ज़्यादा पानी पीने की वजह से हो सकती है। ये सभी एक कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर आप एक पुरुष हैं तो शायद आपको बताया गया होगा कि आपकी यह समस्या एनलार्ज्ड प्रोस्टेट की वजह से है, लेकिन जब आप एनलार्ज्ड प्रोस्टेट का इलाज करते हैं तब भी यह समस्या बनी रहती है। तो एनलार्ज्ड प्रोस्टेट का इलाज करने से भी बार बार पेशाब आने की समस्या खत्म नहीं होती है। यहाँ पर एक बात और है, ऐसा बताया जाता है कि आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल ज़्यादा है इसलिए आपका प्रोस्टेट एनलार्ज हुआ है, लेकिन ऐसा क्यों है कि उम्र बढ़ने के कारण टेस्टोस्टेरोन का लेवल कम होता है जबकि प्रोस्टेट एनलार्ज होना बढ़ता है? तो बहुत सारी कंफ्यूजन है, लेकिन एक बात हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि डायबिटीज़ में अक्सर बार बार पेशाब आने की समस्या होती है, लेकिन यह समस्या डायबिटीज़ वाले व्यक्ति को भी होती है और जिसे डायबिटीज़ नहीं है उसे भी होती है। यहाँ पर मैं आपको कुत्तों पर हुई एक स्टडी के बारे में बताना चाहता हूँ। इस स्टडी में जब कुत्तों को इंसुलिन की ज़्यादा मात्रा दी गई तो इन कुत्तों ने बहुत ज़्यादा पेशाब करना शुरू कर दिया। दरअसल इंसुलिन एड्रीनल हार्मोन्स को काम करने से रोकती है, ऐसे हार्मोन्स जिनका काम होता है पेशाब को रोक कर रखना। एड्रीनल्स में बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं, इनमें से एक हार्मोन का काम होता है शरीर में पानी को रोक कर रखना। इंसुलिन इस हार्मोन को ब्लॉक कर देती है। इससे होता यह है कि आप बहुत सारा पेशाब करने लगते हैं और अक्सर यह देखा गया है कि जिन लोगों को बार बार पेशाब जाने की समस्या होती है उनका इंसुलिन का लेवल हमेशा ज़्यादा होता है। तो वह कौन सी चीज़ है जिसका टेस्ट डॉक्टर कभी नहीं करते? वह चीज़ है आपके खून में इंसुलिन का लेवल चेक करना। वे आपके ब्लड शुगर लेवल का टेस्ट कर लेंगे, लेकिन वह आपका खाली पेट इंसुलिन का टेस्ट कभी नहीं करेंगे। डायबिटीज़ की बीमारी होने से भी पहले और प्री डायबिटीज़ होने से भी पहले आपके खून में इंसुलिन का लेवल ज़्यादा रहने लगता है। इंसुलिन का लेवल ज़्यादा होने से शरीर में इंसुलिन रेजिस्टेंस भी पैदा होती है।
और बहुत सारे पुरुष और महिलाएं जिनको रात में बार बार पेशाब जाने की समस्या होती है, इनको मेटाबॉलिक सिंड्रोम की समस्या भी होती है, इनको हाई ब्लड प्रेशर भी हो सकता है, एनलार्ज्ड गट भी हो सकता है, हाई ब्लड शुगर भी हो सकती है, इनको टांगों के निचले भाग में डिस्कलरेशन भी हो सकती है, एडीमा भी हो सकता है और शरीर के निचले भाग में सूजन भी हो सकती है। ऐसे लोग जल्दी थक भी जाते हैं और दोपहर का खाना खाने के बाद ऐसे लोगों को नींद की झपकी भी लेनी पड़ती है और ऐसे लोग ज़्यादा देर तक भूखे नहीं रह सकते। तो रात में बार बार पेशाब जाने का जो मुख्य कारण हो सकता है, जिस कारण के होने की सबसे ज़्यादा संभावना है, वह है आपके खून में इंसुलिन का लेवल ज़्यादा होना। इसी बात की संभावना सबसे ज़्यादा है कि आपके खून में इंसुलिन का लेवल ज़्यादा है, जिसके कारण आपको रात में बार बार पेशाब जाना पड़ता है। तो अगला सवाल यह है कि किस वजह से सोने से पहले खून में इंसुलिन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, और इसका जवाब है स्नैक्स खाना। रात को स्नैक्स खाना पूरी रात खून में इंसुलिन का लेवल ज़्यादा रहने का नंबर एक कारण है। स्नैक्स खाने से शरीर में इंसुलिन बढ़ती है, खाना खाने से शरीर में इंसुलिन बढ़ती है और कार्बोहाइड्रेट्स खाने से शरीर में इंसुलिन बढ़ती है। बहुत से लोगों को यह पता है कि मीठे में जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उन्हें खाने से इंसुलिन बढ़ती है, लेकिन वे ये नहीं जानते कि कुछ भी खाने से भी इंसुलिन बढ़ती है। यहाँ तक कि अगर आप कोई लो कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ भी खा रहे हैं तो उससे भी इंसुलिन बढ़ती है। तो अब आपको क्या करना होगा? आपको बस एक सिंपल सा काम करना है। इस काम को करने से आपको बहुत जल्द फायदा देखने को मिलेगा। हो सकता है कि इसमें आपको कुछ दिन लग जाएं, दो चार दिन लग जाएं, लेकिन आपको फायदा ज़रूर होगा। आपको करना यह है कि आपको रात को स्नैक्स खाने बंद करने हैं और रात का खाना आपको साढ़े छः बजे खा लेना है। शाम को साढ़े छः बजे के बाद आपको ना तो कुछ खाना है और ना ही कुछ पीना है। आपको जो कुछ भी खाना या पीना है उसे साढ़े छः बजे खा पी कर ख़त्म कर दीजिए। रात को सोने से पहले आपको कुछ भी पीना नहीं है, पानी भी नहीं पीना, क्योंकि जो ड्रिंक आप रात को सोने से पहले पियेंगे वह और हाई इंसुलिन का लेवल दोनों मिलकर आपको रात भर सोने नहीं देंगे और बार बार पेशाब जाने के लिए उठाएंगे। तो अगर आप बस इतना सा काम कर लेते हैं तो आपको आश्चर्यचकित करने वाले परिणाम मिलेंगे। लेकिन इसके साथ आपको एक और दूसरा काम भी करना है। आपको एक दिन में 30 ग्राम से ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स का सेवन नहीं करना। इसे कीटो डाइट कहा जाता है। यह काम सच में आपकी बहुत मदद करेगा कि आप पूरी रात सोते रहें और आपको रात को एक भी बार उठना ना पड़े पेशाब जाने के लिए। लो कार्बोहाइड्रेट वाली डाइट खाने के साथ साथ आपको इंटरमिटेंट फास्टिंग भी करनी चाहिए। इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या होती है, इसके बारे में आप और जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो अगर आप इस वीडियो में बताए गए काम को करते हैं तो दो चार दिन में ही आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और आपकी बार बार पेशाब जाने की समस्या ठीक हो जाएगी और आपको रात को एक भी बार उठना नहीं पड़ेगा और आप अच्छे से सो पाएंगे। Thank you so much.